सुबह सुबह मल्यापन कर रहे हैं मुखमंतरी लोहिया जी पर और वही सदन के अंदर उनकी सारी विचार धारा को तार-तार करने का काम किया आज शहादत दिवस के रूप में लोग भगत सिंग, सुगदेव, राजगुरु ने जो कुर्बानी दी उसके रूप में मनाया जाता है और भगत सिंग अंग्रेजों के खिलाफ लगते थे और जो कानून अंग्रेजों ने लागु किया था, वही कानून आज के दिन नितीश कुमार जी ने लागु किया है, आप समझ सकते हैं आज के दिन अब काला कानून क्यों, मुख्य मंत्री बड़ा प्रवचन दे रहे थे, बोध गया का कि आतंगवादी आजाता है, यह हो जाता है, तो आतंगवादी आएगा, कोई बम रखेगा, तो क्या जा करके ओर्डर ले करके आएगा, मेजिस्टेट से, तब जाके गिरफ्तार करेगा, कारवाई करेगी पुलीस, गोली मारेगी, सदन के अंदर बोल रहे थे कि ने बोल मुंबाई में जब घटना हुई, 9-11, याद 26-11, जब घटना हुई, तो क्या पुलीस के लोग वारेंट लाने गए थे कि कारवाई कर रहे थे, जब इतनी बड़ी घटना हुई थी, बॉम्बे में तो, पुलीस खामोश बैठी थी, वारेंट का इंदिजार कर रही थी, कि इसको बेवकूब बना रहे हैं, यह मुख्यमंत्री, पुलीस को अल्रेडी पावर है, पुलीस को अल्रेडी यह पावर है, यह देखिए, CRPC का किताब है, CRPC का, सदन में रहकर के जूट बोल रहे हैं, मुख्यमंत्री, CRPC 41 अगर आप लोग पढ़ेंगे, तो इसमें लिखा है, पुलीस वारेंट के बिना कब गिरफ्तार कर सकेगी, यानि बिना वारेंट के भी पुलीस को गिरफ्तार करने की शक्ति अल्रेडी है, यह देखिए, तब कर सकती है, जो पुलीस अधिकारी के उपस्थती में संग् करता हूं, बोधी मंदिर में पुलीस की डूटी रहती है, अगर कोई अपरादी, अगर कोई घटना बंदूख निकालेगा, तो पुलीस इसको गिरफ्तार कर सेखिए, इसको वारेंट की जरूत नहीं है, यह मुख्यमंतरी जी, किसको बेवकूव बना रहे हो, आप लोग स चाही है, जो हम खड़े हुए हमको बोलने दिया गया कि पेश कर दिया गया विल, हम तो बोलने थे हमको बोलने का मोकर दीजिए, आप लोग सब लोगा ने द करने mother Gmail, मांग की कि हमको समय पूरी तरीके से इस कानून में अब देखिएगा बिना वारेंट के तलाशी की जा सकते हैं यानि कोई समय सीमा कुछ नहीं है जब विधायकों की विधान सभा में पिटाई हो जाएगी तो इस कानून के बाद तो घर घुष करके पिटेंगे लोगों को कि पत्रकारों को घर घुष करके पिटेंगे कोई वारेंट कोई चीज की ज़रुवत नहीं है इसमें बड़ा अजीव लिखा है कि इसमें जो है बिना वारेंट के जो है अपना पूरा करवाई करेगी कि किसी व्यक्ति को गिरफतार कर सकता है जिसके बारे में कुछ नहीं बिला लेकिन उसको विश्वास हो जाए तो उसकी गिरफतारी हो सकती है यह क्या कानूने पूलीस होब और इसमें क्या होगा आम ढागरिकों को पकड़ा जाएगा बोलेगा चलो थाने दो थोड़ा रख आर्सीपी टैक्स दो ने तो ले जाएंगे बोलेगा मेरा जुर्म क्या नहीं पुलीस बोलेगा कि हमको विश्वास है कि तुम अपरादी हो चलो जे कि यह कानून है तो मजाग बनाए जा रहा बहस करने की बात कर रहे हैं हम तो चुनौती देते रहें कब से कहां बहस करना कब करना आके करो ना क्यों नहीं करते हैं जब हम खड़े होते तो बोले नहीं दिया जाता एक एक चीज़ का जवाब हम लोग देंगे एक चीज़ का य जिस तरह से विधाइक को आपनेत कर लेका काम किया गया पत्रकारों को मारने का काम किया गया यह पहली बार की घत्टा है क्या पत्रकारों पर हाथ उठाना इस ऑफ इस सतनमें लग average और पत्रकारों को पीटा गया कि अरे अपराधियों को पकरो मंत्री जो दारूप बेचवाने का काम कट उसको आप बचा के रखे हो कव शड़ आपको जो दुकान खोले है काला धन्धा जो शुरू किये है उसको आप संडक्षन देंगे स्रीजेन घुटाले वाले को संडक्षन देंगे बालिका अगरी वा यह तो अंग्रेज वाला कानून है ना जब हमने यह साबित ही खर दिया कि पुलिस के अगर सामने अगर कोई अप्राथ करेगा तो पुलिस गिरफतार कर सकती है लेकिन इसमें यह जोड़ा गया है कि उसको विश्वास हो जाएगा उसको अगर विश्वास हो जाएगा तो भी गिरफतारी हो सकती है चाहिए वह आप हो हम हो कोई निता हो को पॉलिटिकल पार्टी का कारेकरता हो या किसी से अवयद्वसूली कर दी हूं यानि नितीश कुमार जी पुलिस को ससकत नहीं पुलिस को गुंड़ा बनाना और रंगदार बनाने का काम कर रहें इस कानून से और लोक्तल्ट के मंदर में यह अंकोंचूशनल है यह गयर सन्विधानिक है अभी व्यक्ति की आजादी जो हमको सन्विधान में दिया यह उसको थुन छीनते का काम कर रहें यह कानून कोई समय सीमा और आटकर कोड़ा नहीं रहें ले जागा आज तो मेरे उपर भी जान का ज़नेवा हमला हुआ कहां से बिल्डिंग से पत्थर कहां से आया बहीं बिल्डिंग में उपर जैसे हम पहुचे वैसे बहुत शार करने देगा कोई मेजिस्ट्रेट नहीं मेरे से बात करने कोई एस पी था वहां बात करने के लिए एक वेक्ति अगर आप लोग के पास फूटेज होगा रिकॉर्डिंग होगा कोई मेरे पास जब हम पहुंचें डाग बंगला चोड़ा जाते पहुंचने के साथ ही बहुचार करना शुरू कर दिया उपर से जो आपका छपरा स्पोर्ट से उसके उपर वाले बिल्डिंग से ह दो झोह भरो क्या करेंगे सादर में बैट के मुख मंक्य मथ्री जुट बोल रहा है इतना बढ़का जुट्था पाटीं बीजेपी को कहता है उससर somehow बढ़का जुटा मुखे मंसरी है भी हार का अहां? áreas आ अहां? क्या कहा रहे थे अभी बहस निते हम तो चाहते थे बहस करने स्वाजिकर कुछ नहीं कि सरकार को सनना चाहती नाकती है तुर ख़रें करके बोलते हैं आशन को कि समय दे दिजए निताप विरोधी दल विंकव के नहीं बोल के कि नहीं बोला गया वोलना चाहिए था कि नहीं अब जब हम नहीं है सदन के अंदर जबदास्ति बार पीट करके विधायों को पूलीस बल का प्रयोग करके दीम्स पी यद्य गुसा मार करके भगा के अधाप मुखमंत्री भाज़त दे खोद आते हाउस को कॉंफिडेंस में लेते हैं तो यह काम तो किया नहीं मुखमंत्री जी कहां गे अब जो है खाली हो गया तो उनकी आत्मा को संतुष्टी मिल रही है अपने नेतिक्ता को उनों बेच दिया है इसलिए आज कर अशर की बाद है इतनी ध्रटनाओं के बाद वो डिनर पर जाएंगे संस्कृतिक कारिकरम में भाग लेंगे इससे ज्यादा बेश्यर्म मुखमंत्री पूरे हिंदुस्तान भी नहीं होगा उन्होंने शरम और नेतिक्ता को बेच दिया लोकतंत्र की हत्ता की है लोगतंत्र के मंदिर में पुलिस का परवेश पहली दफा हुआ है यह पहले पत्रकार उसे शुरू किया गया आप लोग क्या कर रहे थे विदा को खार अधा को खार अब लोग बाधा प्रकट कर रहे थे मेरा सवाल हमारी छोड़िये न हम लोग लड़ाई करेंगे शंघर्ष करेंगे लेकिन आप लोग अपने बारे में सोचिए अब ये दिन आ गया जब लोकतंतर की मंदिर मर ही पत्रकारों और विधायकों को पिटा जा रहा है तो इस कानून के बाद सोचिए क्या होगा आपके घर में उठा करके पिटे लेकिन हमारे लोगों के साथ जो है वो मार्पीट की गई है जिस प्रकार से महिला अनीता जी वहा है घायल है प्रप्यार चलाने जादा पूरा मंतरी है कि विहार पुलीस की महिला आकर के घुषीट करके लेके गई जादन से बाल बाल भाल भाल खीच करके आती पिछना समाथ से आती है घली महिला क्या इनसे सदन सब लोगों ने देखा कैसे ब्रवार किया गया बताई आप लोग इस तरह कर लाइंड ना कपड़ा कटीकता नौ सारी देख रहे थे लोग सारे लोग देख रहे थे किस तरह हात कटा पैर में मोच आया सारा चिछ न कप्रा कटीकता ना कुछ था कि अबने लिए जाजा जाए साथ हो रहा हैं मपभागी अब लोगों ने मुख्य मंत्री जी को मुभारक हो अब बोज आज काला दिन, हम लोगों ने सब पाटीों ने विपक्ष के दलों ने, माले, CPM, CPI, Congress और हम सब लोगों ने बहुत है.